नमस्कार फ्रेंड्स, online tech, सब पुचिंदी में एक बार फिर से आपका स्वागत है, लाल से लिखे सस्क्राइब बटन को क्लिक कर लें और इस चनल को सस्क्राइब चलिए वडियो को सुरू करते, अगर आप भी स्टेट बैंक का CSP चलाते हैं, तो आप पर भी यहाँ पर टार्गेट को लेकर के काफी फ्रेसर बना रहता होगा, और ऐसे में बहुत सारे लोगों का ID बंद किया जा रहा है, उनका option रिमूब किया जा रहा है, उनका services बंद किय जा रहा है, और यहाँ तक कि जो है उनको warning letter भी provide किया जा रहा है, जैसा कि आपको यहाँ पर हम image में दिखा रहे हैं, तो यहाँ पर इमेज में मैं आपको summary में बदा देना चाते हो, इसमें यही दिया गया है, कि जो भी यहाँ पर बैंक का जो कार्य दिया गया है, उसके द person को hire किया जा सकता है, तो ऐसे बें लोगों के मन में यही आ रहा है कि क्या company डारेक्ली यहाँ पर हमें निकाल सकती है, ऐसे में बात यही आती है कि क्या अगर हम target को achieve नहीं करेंगे, complete नहीं करेंगे, तो क्या company हमें जो है आपर remove कर सकती है, यानि कि हटा सकती है, तो सबसे आप इस चीज को समझ लें कि BC क्या है और CSP क्या है जैसा कि कोई भी government काम निकलता है तो वहाँ पर जैसे एक ठेकदार को नियुक्त किया जाता है और उस ठेकदार के अंदर जो है इंजिनियर वरकर्स बहुत सारे लोग जो है काम करते हैं उस तरह से वह ठीकदार निकलता है उसी तरह से यहाँ पर bank जो है एजिट ठीकदार समझ लिए BC को उसको यहाँ पर निकलत किया गया है और उसके अंदर में यह सभी कारे किये जा रहे है यहाँ पर बात आती है कि company का क्या क्या अधिकार है या आपको एक जटके में जो है यहां से हटाया जा सकता है तो सबसे पहले मैं आपको पहले भी मैंने एक वीडियो बना करके दिया था जिसमें कि agreement का काफी हमने समिछा किया था और उसको summary में बताया था कि क्या-क्या जो है company आपके साथ कर सेकती क्या-क्या था कि आधिकार है तो यहां पर आप जो है जो विए उपने agreement किया है जिस भी company से किया है तो वहां पर आप Aj обрат को बहुत के our fully रिट करें ताकि आप उस चीज को समझ पाए है यहां पर जो भी आपने agreement किया है, उसको जो है carefully पढ़ करके आप समझ सकते हैं, कि company आपके साथ क्या क्या कर सकती है, तो इस वीडियो मिलता है, अगर आपको उडियो थोड़ी से अच्छी लगे हो, तो उडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सेयर करें, और इस चैनल पर पहली